अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम आपको कैप वाली हाइलाइट्स सिखा रहे हैं, लेकिन मटेरियल जो हम यूज़ करेंगे वो Bioplex का यूज़ करेंगे। और बहुत लंबे बालों पे जब मर्ज हाइलाइट्स क्लाइंट को चाहिए होती है तो हमें उसके हिसाब से ही काम करना होता है। आज की वीडियो में मैं आपको ये भी सिखाऊंगी कि जब आपकी हाइलाइट्स गोल्ड पे चली जाए और आपके क्लाइंट को पसंद ना आए और वो ऐश टोन चाह रहे हों तो उसको आप कैसे चेंज करेंगे। वीडियो में मेरे साथ जुड़े रहिए ताकि मैं आपको एंड तक एक एक चीज़ क्लियर करके सिखा सकूं। सबसे पहले तो यही है कि आपने कैप में से बाल निकालने हैं और जब बाल बहुत लंबे हों तो आपने बहुत बारीक बारीक स्ट्रेंथ में से बाल निकालने हैं। आपका बाल चारों तरफ से बराबर निकलना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हाइलाइट्स एक तरफ से ज़्यादा और एक तरफ से कम आपको फील ना हो। अगर आपके बाल कम ज़्यादा निकलेंगे तो आपकी हाइलाइट्स की लुक जो है वो ज़बरदस्त किस्म की नहीं आएगी। अब यहाँ पर आप देखें कि दो से तीन लड़कियाँ जो है वो बाल निकाल रही हैं, लेकिन तीनों की जो है वो टाइम सेटिंग ये है कि तीनों को पता है कि बाल किस तरीके से निकालने हैं। और जब बाल लंबे होते हैं तो बाल निकलते भी बड़ी मुश्किल से हैं और जब कैप निकालनी होती है तो वो भी बहुत मुश्किल से रिटर्न होती है। अब हम एक तरफ इसका मटेरियल बना लेते हैं। आज हम जो यूज़ कर रहे हैं वो इनका वाइट पाउडर यूज़ कर रहे हैं। <clears throat> तीनों पाउडर मैंने आपको दिखा दिए थे। आज वाइट पाउडर की बारी है, आज वाइट पाउडर यूज़ कर रही हूँ। एक इनका ऐश ब्लॉन्ड है, एक जो है इनका आ, क्या कहते हैं वाइट है और एक इनका जो है गोल्डन ब्लॉन्ड टाइप का कोई पाउडर है। तीनों मैंने आपको दिखा दिए थे। ये हम लोग प्रोटीन्स के बीन्स डाल रहे हैं और साथ हम 40 वॉल्यूम से करेंगे क्योंकि तकरीबन 12 लेवल तक की जो है क्लाइंट की डिज़ायर शेड की रिक्वायर्ड है और इसीलिए फिर हमने 40 वॉल्यूम को सिलेक्ट किया है कि हमारा बाल जो है वो जल्दी से हमें 40 फोर्टी वॉल्यूम से लेवल 12 तक का हमें अचीव हो जाए। प्रोडक्ट की मिक्सिंग आप लोगों को पता है कि वन इस टू टू की रेशो से हमने बनानी है और इसको अच्छे तरीके से मिक्स करके जो मटेरियल हमने बाल निकाले हैं उन पे अप्लाई करना है। ये जो कट डाउन का मटेरियल होता है ये जितना अच्छा होगा, जितने अच्छे ब्रांड का होगा, आपका काम उतना ही खूबसूरत होगा। <clears throat> कैप पे हाइलाइट्स में से जो हमने बाल निकाले थे, पीछे के बालों से हमने ये मटेरियल लगाना शुरू करना है और सेक्शन सेक्शन उठा के हमने ये मटेरियल लगाना है। बाल जो है वो काफ़ी लेंथी हैं तो डी कलर नीचे से होने में भी काफ़ी टाइम लगेगा, लेकिन जब आप एक अच्छे ब्रांड पे काम कर रहे होते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा जो है वो वेट नहीं करना पड़ता। ठीक है, एप्लीकेशन करने के बाद 10 से 15 मिनट बाद उसको दोबारा से ब्लेंड करेंगे और शावर कैप लगा देंगे ताकि प्रॉपर आपका जो डी कलर है वो तकरीबन 9-10 लेवल तक एटलीस्ट चला जाए कि जब हम काम करें तो बहुत खूबसूरत काम हो। क्लाइंट का जो विश था वो ज़्यादातर <clears throat> ऐश की तरफ था। सॉरी, मेरा गला ख़राब है, कल मेरी तबीयत बहुत ख़राब थी। कल मेरी तबीयत इतनी ख़राब थी कि मैं हॉस्पिटल में एडमिट थी। आप सबकी दुआएं हैं जो अल्लाह ताला हमें चला रहा है। और आज तो मेरी हालत वैसे भी बहुत ख़राब, कल ड्रिप वगैरह लगी है, लेकिन आज जो ये वीडियोस आप लोगों के लिए मैंने तीन बनाई थी तो मैंने सोचा वॉइस ओवर करके आप लोगों के तक डिलीवर कर दूं, क्योंकि ईद का टाइम है तो काफ़ी लोगों को ज़रूरत है कि इन वीडियोस से वो काम कर रही होती हैं लड़कियां और दुआएं दे रही होती हैं। अल्लाह जानता है किसकी दुआ किसको कहाँ चला रही होती है, ये अल्लाह ही जानता है। खैर, मेरी कोशिश है कि मैं आप लोगों के साथ जो जो मैंने काम किया हुआ है वो शेयर कर दूँ। अब हम इसको वॉश करवाएंगे और वॉश करवा के जो है इसको बालों के पीएच को बैलेंस करने के लिए हम इसमें पोस्ट कॉम प्रोफेशनल का टेक्निकल शैम्पू यूज़ करेंगे। टेक्निकल शैम्पू इसलिए क्योंकि हमने 40 वॉल्यूम से काम किया है तो लाज़मी है बालों को हमने जो है उसके पीएच को भी बैलेंस करना है। इसके बाद जो है हम इसका कलर सेलेक्ट करेंगे। कलर भी हम Bioplex का यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि <clears throat> जब कोशिश करती हूँ कि Bioplex का कलर किसी के सिलेक्शन है तो फिर मैं उसमें जो है वो Bioplex का ही मटेरियल यूज़ करूँ। अज़ान हो रही थी इसलिए मैं रुक गई थी, तो मैं आप लोगों से कह रही थी कोशिश करती हूँ जिस कलर का काम कर रही हूँ उसका ही मटेरियल यूज़ करूँ। वैसे तो हमारे पास जो मटेरियल है पोस्टकॉम का वो भी बहुत ज़्यादा बेस्ट है, लेकिन ये हमारे पास जो है कुछ कंपनी की तरफ से कलर्स आए हुए थे और प्रोडक्ट्स आई हुई थी, तो इनका रिव्यू मैं आप लोगों के साथ कर रही थी। बेस्ट प्रोडक्ट है ये भी, और ये भी आपको जो है एक अच्छे ब्रांड के साथ आपको काम करने का मौका मिलता है। 9.2 और 12 नंबर, ये दो नंबर मिक्स करके इनका जो है वो कलर बनाया गया। कैप से इनके बाल जो है वो निकाल के सुलझा लिए गए ताकि ये कलर बेस पे भी और जो कैप से आपने हाइलाइट्स निकाली हैं उस पे भी लगे। और ये जो कलर हम बनाएंगे ये डबल ट्वेंटी से बनाएंगे, ठीक है। <clears throat> कुछ कंपनी की अपनी फॉर्मुलेशन होती है, कुछ मेरी अपनी कारकर्दगी होती है कि मैं उसको अपने हिसाब से जो है वो एडजस्ट करती हूँ। अब आपने तमाम बालों पे ये कलर लगाना है। अब आप देखिएगा क्लाइंट का जो रिज़ल्ट आएगा ना वो थोड़ा सा गोल्ड में चला जाएगा। शायद क्लाइंट की विश गोल्ड की नहीं थी तो वो उसने कहा कि मुझे गोल्ड पसंद नहीं आ रहा, आप इसको टोन को चेंज कर दें, थोड़ा ऐश में चले जाएं। तो फिर हमने इनका जो है ना वो दोबारा से एक ग्लॉसिंग बना के ना ऐश में किया। वो मैं आपको बताऊंगी कि कभी आपके साथ इस तरह का हो जाए और आपके क्लाइंट की सेटिस्फेक्शन ना हो रही हो तो आप उसको चेंज कर सकते हैं, क्योंकि देखिए क्लाइंट अपनी विश को पूरा करने के लिए सैलून आता है, तो ये ना होना कि उसकी विश पूरी ना हो तो फिर काम करने में मज़ा भी नहीं आएगा।
अब यहाँ पर हम इनको आफ्टर कलर जो ट्रीटमेंट दे रहे हैं, रिस्टोरेटिव आर्गन शैम्पू और कंडीशनर का दे रहे हैं, ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। और इसके साथ हम मास्क यूज़ करेंगे प्रोटीन बीड्स के साथ। तो बालों में बहुत ज़बरदस्त शाइन, ये एक बहुत ज़बरदस्त ट्रीटमेंट बन जाता है आर्गन का। ये ट्रीटमेंट आप लोग अपने घर में एज़ यूजुअल अगर नॉर्मली भी यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। Bioplex की प्रोडक्ट के लिए मैंने आप लोगों को नंबर दिया हुआ है। अभी ईद की वजह से अभी कोई ऑर्डर नहीं जाएगा, जितने ऑर्डर जाएंगे वो ईद के बाद जाएंगे, क्योंकि जो पार्सल वाले हैं उन्होंने अपनी डिलीवरीज़ जो है वो बंद कर दी हैं। तो अब आप लोग जो भी ऑर्डर्स मंगवाएंगे वो आपको ईद के बाद मिलेंगे, क्योंकि जब ऑर्डर मिलना नहीं होता तो फिर जो ईद की छुट्टियां होती हैं ना, उसमें आपका ऑर्डर मिसप्लेस हो सकता है। इस वजह से कंपनी अभी किसी को भी नहीं भेजेगी ऑर्डर, लेकिन कंपनी का डिस्क्रिप्शन में नंबर मौजूद होगा, आप लोग जो है उनसे राब्ता करके अपनी चीज़ें बुक करा सकते हैं, प्राइस वगैरह मालूम कर सकते हैं, लेकिन ऑर्डर आपको ईद के बाद मिलेंगे। अब यहाँ पर हमारा आर्गन का हम कंप्लीट ट्रीटमेंट करेंगे। आप लोगों को पिछली वीडियो में भी मैंने बताया था कि लाहौर में 10 मई और 26 मई को मेरी लाइव क्लास हो रही है ली ग्रैंड शैलेट पीको रोड पर। आप लोग जो भी लोग लाहौर से हैं या वो क्लास लाहौर के इर्द गिर्द से अटेंड करना चाहते हैं तो वो लाजमी राब्ता करें, क्योंकि हमारे पास बहुत लिमिटेड सीट्स हैं और ये एक एजुकेशनल क्लास हमने रखी है जिसमें बेस्ट आप लोगों को सिखाया जाएगा। कोई हल्ला गुल्ला नहीं है, हम लोग टोटल आप लोगों को सिखाने के लिए क्लास अरेंज कर रहे हैं। काफ़ी लोगों की रिक्वेस्ट थी कि लाहौर में क्लास अरेंज करें, उन लोगों की रिक्वेस्ट पे ही ये क्लास अरेंज की गई है। सकाज़ एकेडमी पोस्ट कॉम की तरफ से ये क्लास है और सकाज़ एकेडमी इंटरनेशनल सर्टिफिकेट आपको मिलेगा। 10 मई को BB glow, micro needling, hydra facial यानी स्किन की मुकम्मल नॉलेज के साथ क्लास दी जाएगी। और 26 मई को हेयर की है, जिसमें आपकी जो है ऐश पर्ल टोन पे एडवांस बलियाज की क्लास होगी। अच्छा, अब आप इनका आफ्टर रिज़ल्ट देखिएगा, ये सारे ट्रीटमेंट के बाद ये आपको दिख रहा होगा कि ये रिज़ल्ट आया है, पर मेरी क्लाइंट इस रिज़ल्ट से सेटिस्फाई नहीं हो रही थी, वो कह रही थी इसको थोड़ा सा ऐश टोन में जाना चाहिए। अब इस रिज़ल्ट को चेंज करने के लिए हमने क्या किया वो मैं आपको बताती हूँ, दिखाती हूँ। पहले आप ये रिज़ल्ट देख लें, फिर ऐश टोन के बाद क्या रिज़ल्ट आया मैं आपको वो भी दिखाती हूँ। उसको चेंज करने के लिए हमने वन सिक्स एम वन और नाइन पॉइंट वन की ग्लॉसिंग दी, जो हम लोग पोस्ट कॉम की देते हैं। <clears throat> जो लोग रेगुलर मेरी वीडियोस देखते हैं उनको लाजमी पता होगा कि मैं ग्लॉसिंग कैसे बनाती हूँ, कैसे करती हूँ। अब इस टोन को हमने ऐश में कन्वर्ट करना है। आप देखें कि हमने टोन को कैसे चेंज किया। अगले दिन सुबह बुला के मैंने इनका टोन चेंज किया। अब जो रिज़ल्ट आया वो ये था। दोनों रिज़ल्ट में फ़र्क है, दोनों रिज़ल्ट का आपको लुक दिख रहा होगा कि डिफरेंट है।
और इसको जो है हमने सिर्फ़ एक ग्लॉसिंग के साथ चेंज किया। मुझे उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको लाजमी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाजमी लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। इस चैनल पर वो सब कुछ है जो आप एक बड़ी से बड़ी जगह पे जाके सीखना चाहते हैं और इस चैनल पर वो सब कुछ है जो आपके जहनों में सवालात हैं। मुझे उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको लाजमी पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाजमी आप लोगों ने लाइक करना है, शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है। और जो लोग पहले से सब्सक्राइबर हैं उनका मैं तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ और जो लोग सब्सक्राइबर नहीं हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को लाजमी प्रेस करें और मुझे अपनी दुआओं में लाजमी याद रखें। Thank you.